ये है आउटपुट preset, इफेक्ट या layout गैलरी। टॉप में अलग अलग कैटेगरी है। हर कैटेगरी में मल्टीपल इफेक्ट्स है, जैसे कि mask, frame, wedding, birthday, god, stage, PIP, news और लेक्चर। पीआईपी कैटेगरी में आप देख सकते हैं मल्टी कैमरा पीआईपी इफेक्ट। किसी भी इफेक्ट को लोड करने के लिए उस पर डबल क्लिक करें, आउटपुट उसी तरह सेट हो जाएगा। इफेक्ट लोड करने के बाद अगर आप उसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो इफेक्ट गैलरी में बैकग्राउंड थंबनेल पे क्लिक करें। अगर बैकग्राउंड रिमूव करना है तो रिमूव बटन पे क्लिक करें। आउटपुट पे आप इंस्टेंट ओवरले ओवरले गैलरी से सेट कर सकते हैं, जैसे कोई frame, text, ad banner. Overlay remove करने के लिए रिमूव बटन पर क्लिक करें। आप आपके खुद के ओवरले इमेजेज ओवरले गैलरी में ऐड बटन से ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इफेक्ट लोड कट या डायरेक्ट हो रहे हैं। अगर आपको इफेक्ट विथ मोशन या एनिमेशन से लोड करने हैं तो एफएक्स मोड से एनिमेशन मोड सेलेक्ट करें और एनिमेशन टाइम सेट करें।
अब इफेक्ट ऑटोमेटिक एनिमेशन से लोड होंगे। एनिमेशन मोड आप स्टेज, सेट्स और पीआईपी इफेक्ट्स के लिए यूज कर सकते हैं। मास्क इफेक्ट लोड करके आप बैकग्राउंड गैलरी से मनचाहा बैकग्राउंड सेट करें। सेम वे आप फ्रेम, वेडिंग इफेक्ट यूज कर सकते हैं। वेडिंग इफेक्ट्स के लिए आप A to B F X mode use कर सकते हैं। इससे जब भी इफेक्ट लोड करोगे पहले source fade out full screen हो जाएगा और फिर इस लोड इफेक्ट करने के बाद इफेक्ट भी सोर्स के साथ लोड होगा। GO LIVE software नए फ्री अपडेट मिलते हैं जिसमें नए इफेक्ट्स भी अपडेट होते हैं और इसी software में एडिटर भी है जिससे आप खुद भी नए इफेक्ट्स बना सकते हैं।